जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अमित और स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो में। अगर आप लोग यहाँ पर Xiaomi Redmi Poco device use करते हैं तो Game Turbo 4.0 जो है वो चाइना के अंदर ऑफिशियली जो है यहाँ पर सही तरीके से रिलीज़ हो चुका है। अभी ये सिर्फ जो है ग्लोबल के अंदर और इंडिया के अंदर देखने को नहीं मिला है, बट आप लोग अपने स्मार्टफोन के अंदर यूज़ कर सकते हो इंडिया के अंदर भी। बट मैं कुछ और भी चीज़ें बात करने वाला हूँ इस एपीके के रिगार्डिंग, तो इस वीडियो में आप लोग एंड तक बने रहिए क्योंकि काफ़ी सारी बातें होने वाली है इस वीडियो में। तो वीडियो चलो तो लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए आज की जो वीडियो बिना तरीका हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जैसे आप लोग यहाँ पर नया गेम टर्बो वाला जो सिक्योरिटी एप्लीकेशन इंस्टॉल करोगे तो आपके डिवाइस का जो है यहाँ पर ये जो सिस्टम देखने को मिलता है गेम टर्बो वाला, ये चेंज हो जाएगा। अब मैं इसको आपके सामने यहाँ पर ओपन करता हूँ तो यहाँ पर न्यू साउंड के साथ जो है ये यहाँ पर ओपन होता है और सबसे पहले जो आपको चेंज है कुछ यहाँ पर इस तरह का यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको कुछ इस तरह का चेंज देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको गेम वगैरह देखने को मिल जाएगी और सारा जो लेआउट है इस बार यहाँ पर चेंज हो चुका है। पहले ऐसा लेआउट नहीं था, बट अब ये वाला जो लेआउट है इसके अंदर आ चुका है। इसके बाद यहाँ पर क्या कुछ सेटिंग वगैरह देखने को मिलती है, तो यहाँ पर एक प्लस का आइकन है, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके डिवाइस में जो भी गेम्स वगैरह आप लोग इसको यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, वो गेम टर्बो में चल जाएगी। जैसे कैलकुलेटर को मैंने यहाँ पर करा तो ये यहाँ पर ऐड हो जाएगा, ठीक है। जैसे अब देखो मैं प्लस के निशान में करता हूँ तो यहाँ पर तीन एप्लीकेशन आ चुके हैं, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। उसके बाद यहाँ पर सेटिंग का एप्लीकेशन है, जिसमें आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह देखने को मिलता है जो काफ़ी यहाँ पर मस्त लगता है। ये सिर्फ चाइना के लोगों की मौज हो रही है, यहाँ पर ग्लोबल और इंडिया के अंदर अभी तक इसी सिक्योरिटी एप्लीकेशन देखने को नहीं मिला है। अब देखते हैं कब तक आता है इंडिया के अंदर। फिलहाल तो ये आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर प्रोवाइड करता है। अब मैं आपके सामने जो है एक गेम यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। गेम छोड़िए एक बार जो है मैं आपको यहाँ पर जो कैलकुलेटर ऐप है ना यही यहाँ पर ओपन करके दिखा देता हूँ। चाहे यहाँ पर जो हमारा ये आपको मी रिमोट देखने को मिलता है, आप ये वाला एप्लीकेशन यहाँ पर देखिए। इसके बाद क्या है कि जैसे मैं इधर से स्वाइप अप करूंगा ना, स्वाइप अप करते ही मेरे को इस तरह का यहाँ पर इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो कुछ इस तरह का जो है ना इंटरफेस आपको यहाँ पर देखने को मिलने वाला है, जिसमें आपको कुछ इस तरह का यहाँ पर सारा सिस्टम देखने को मिलेगा। और यहाँ पर वॉइस चेंजर हमारे डिवाइस में, तो इसलिए यहाँ पर वॉइस चेंजर भी आपको दिखा रहा है। इसके बाद यहाँ पर देखोगे कि एक फंक्शन लिखा हुआ है बैलेंस का। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, जैसे मैंने इसके ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पर दो मोड आ चुके हैं, एक बैलेंस और परफॉर्मेंस। मैं परफॉर्मेंस के ऊपर क्लिक करूँगा तो ये क्या होगा कि परफॉर्मेंस मोड में जा चुका है और ये रेड कलर का हो जाता है, और रेड कलर होने के बाद ये कलर भी यहाँ से चेंज हो जाएगा ब्लू से। तो पूरे सिस्टम है जो है थोड़ी परफॉर्मेंस यहाँ पर इंक्रीज हो जाएगी और परफॉर्मेंस थोड़े आपको गेमिंग का टाइम बेटर देखने को मिलने वाली है। तो ये सिस्टम यहाँ पर देखने को मिलता है इस वाले नए वाले सिक्योरिटी एप्लीकेशन को यहाँ पर जब आप लोग इंस्टॉल करते हो तब आपके डिवाइस में नए वाला Game Turbo 4.0 यहाँ पर देखने को मिलेगा। बाकी जितने भी एप्लीकेशन है फीचर्स जैसे cleaner, D N D, screenshot, record, turn off screen या नन वगैरह है और सेटिंग वगैरह, ये सारी चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो कुछ इस तरह का जो है आपको गेम टर्बो का जो है ना लेआउट यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। तो ये कुछ आपको फीचर यहाँ पर ऐड होगा आपके Game Turbo 4.0 के अंदर। और जो ये लेआउट है ना आपको Game Turbo 4.0 की जो है यहाँ पर याद दिलाती है। और एक और बात मैं आप लोग बता दूं, अगर आपके डिवाइस के अंदर जो है यहाँ पर MIUI 13 update चल रहा है, जैसे हमारे इस डिवाइस के अंदर MIUI 13 update यहाँ पर रन कर रहा है, तो हमको जो है साइड बार कुछ इस तरह का यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अगर आपके डिवाइस में जो है साइड बार नहीं है तो तो शायद आपके में कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को ना मिले, बट जिनके डिवाइस में साइड बार देखने को मिलता है ना उनके में कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। और बड़ी बात यह भी होने वाली है कि जो ये साइड बार वाला लेआउट है ना, आप इसको कहीं भी यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हो। इस वाले सिक्योरिटी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद जैसे मैंने इसके ऊपर प्रेस करके रखा तो मैं जो है इसको यहाँ पर शिफ्ट कर सकता हूँ। तो अपने हिसाब से जो है ना आप लोग इसको कहीं भी इस एप्लीकेशन के ऊपर प्रेस कर, ये जो साइड बार है इसके ऊपर आप लोग प्रेस करके रखिए, फिर आपको जहाँ पर भी रखना है इसको आप लोग यहाँ पर नीचे लेके आना है तो नीचे ले जाइए, या यहाँ पर करना है तो यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो इस तरह का जो सिस्टम है आपको यहाँ पर प्रोवाइड करे गए हैं इस वाले गेम टर्बो को जब आप लोग यहाँ पर इंस्टॉल कर लेते हो तो कुछ ऐसे इंटरफेस जो है ना यहाँ पर ऐड होंगे। तो ये काफ़ी एक अच्छा खासा जो है लुक यहाँ पर प्रोवाइड करता है ये वाला गेम टर्बो, तो आप लोग इसको यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। बाकी देखा जाए तो काफ़ी यहाँ पर मस्त लगता है ये चीज़ यहाँ पर देखने में, तो इसको आप लोग ट्राई कर सकते हो। बट यहाँ पर कुछ और भी मैं आपको ज़रूरी बातें बता देता हूँ कि मैं यहाँ पर इस एप्लीकेशन को ज़्यादा लोगों को सजेस्ट क्यों नहीं करूँगा। तो पहली बात तो ये कि ये एक चाइनीज़ एप्लीकेशन है और आपको ये इनेबल करना है तो आपके लिए इसके लिए दो एप्लीकेशन को यहाँ पर इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो ये हमारे टेलीग्राम चैनल है, इसको भी आप लोग आके जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक जो है Xiaomi miui Updater, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ इस लिंक के ऊपर जो आपको सेकंड लिंक है, तो यहाँ पर आप लोग पहुँच जाओगे Xiaomi miui App Updater के ऊपर। और यहाँ पर आपको लिंक देखने को मिलेंगे दो एप्लीकेशन, जो कि होगा एक यहाँ पर सिस्टम सर्विस प्लगइन, ये सिस्टम यूआई प्लगइन नहीं है, ये सिस्टम सर्विस प्लगइन है। इसके ऊपर जैसे क्लिक करोगे तो आपको कुछ इस तरह का लेआउट यहाँ पर देखने को मिलता है। इसको आप लोग अपडेट करोगे तब आपके डिवाइस में नए वाला Game Turbo 4.0 देखने को मिलेगा। साफ साफ मैंने लिखा भी है कि चाइनीज वर्जन नॉट ग्लोबल. इस वाले में सिक्योरिटी एप्लीकेशन में भी लिखा हुआ है वर्जन 6.2.1 और नीचे लिख रखा है चाइनीज वर्जन नॉट ग्लोबल. ये सारी चीज़ मैंने आपको वार्निंग पहले प्रोवाइड कर दी है। अब जो लोग वही लोग इसको इंस्टॉल करिए जिनके पास यहाँ पर एक्स्ट्रा डिवाइस है। मैं तो सिर्फ यहाँ पर वीडियो बना के आप लोगों को समझाने के लिए मैंने इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करा है अपने डिवाइस के अंदर, और अभी मैं आप लोगों के सामने इसको अनइंस्टॉल अपडेट भी करूँगा। तो जिनको नए नए फीचर्स ट्राई करने होते हैं ना, तो वो इस चीज़ को यहाँ पर अपने डिवाइस के अंदर रख सकते हैं। बाकी जिन लोगों का प्राइमरी डिवाइस है तो मैं उनको सजेस्ट नहीं करता हूँ कि अपने डिवाइस में ऐसे चाइनीज़ ऐप को खुलेआम अपने डिवाइस में इंस्टॉल करके रखिए। कुछ यहाँ पर इसमें बग्स भी देखने को मिल सकते हैं, कुछ कुछ यहाँ पर प्रॉब्लम्स भी यहाँ पर देखने को मिल सकती है। जैसे मैंने इसको इंस्टॉल करा था ना, तो थोड़ी देर पहले मेरे डिवाइस के अंदर जो है ना बार बार ऐसा नोटिफिकेशन आने लग रहा था, जैसे आप देख सकते हो कि सिक्योरिटी कीप्स स्टॉपिंग। तो ये चीज़ हमको यहाँ पर देखने को मिल रही थी। कुछ इस तरह के इशूज़ वगैरह यहाँ पर आते हैं और भी सिक्योरिटी के रिगार्डिंग भी यहाँ पर इशू वगैरह देखने को मिलते हैं। तो इसलिए मैं आप लोग यहाँ पर सजेस्ट नहीं करता हूँ कि आप लोग जो है इसको इंस्टॉल कर रखो अपने डिवाइस में। तो अब देखिए मैं आप लोगों के सामने इसको अनइंस्टॉल अपडेट करने वाला हूँ। तो इसके लिए क्या करना है कि आपको यहाँ पर इसको स्लाइड डाउन करना है और इसके बाद यहाँ पर नीचे मिलेगा ऐप्स। ऐप्स के ऊपर जैसे मैं क्लिक करूँगा यहाँ पर मिलेगा मैनेज ऐप्स। मैनेज ऐप्स के ऊपर क्लिक करूँगा, ये थोड़ा लोडिंग लेगा, यहाँ पर इसको लोडिंग लेने देते हैं। फिर इसके बाद हम लोग यहाँ पर सर्च करेंगे सिस्टम सर्विस। जी हाँ दोस्तों, ये देखिए सिस्टम सर्विस प्लगइन लिख के आ चुका है ना, इसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा और आपके सामने जो है इसको अनइंस्टॉल यहाँ पर अपडेट करने वाला हूँ, क्योंकि ये चाइनीज़ वर्जन है। अब इसके बाद जो है आपको सिक्योरिटी एप्लीकेशन देखने को मिलता है, इसके ऊपर मैं प्रेस करके रखूँगा और यहाँ पर ऐप इन्फो में जाऊँगा और इसको भी नीचे अनइंस्टॉल अपडेट्स कर दूंगा, तो ये पुराने वाले वर्जन में जा चुका है। और अभी आप लोग यहाँ पर देखोगे जो है ना कि हमारा गेम टर्बो का पुराने वाला लुक आ चुका है और इसके अंदर जो है कुछ इस तरह का लुक आ चुका है। तो ये सारी चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो आप लोग जो है इस तरह अपने डिवाइस में रख भी सकते हो, नहीं भी रख सकते हो। ये सिर्फ वीडियो उन्हीं लोगों के लिए बनाई गई है जिनको यहाँ पर नए नए फीचर्स ट्राई करने पड़ते हैं, तो वो लोग जो है अपने डिवाइस के अंदर इस चीज़ को यहाँ पर ट्राई कर सकते हैं। बाकी मैं तो अपने डिवाइस में नहीं रखूँगा, ये सिर्फ उन्हीं के लिए गया था जिनको यहाँ पर चाहिए था। तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या आप लोग इसको ट्राई करने वाले हैं, अपने डिवाइस में इंस्टॉल करने वाले कि नहीं, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।